दोस्तों नमस्कार। लगता है भारत की खेती भारत की सरकार के लिए चुनौती बनती जा रही। एक तरफ तो भारत सरकार इस बात से परेशान है कि देश में महँगाई किसी ना किसी कमोडिटी में पॉलिटिकल एजेंडा बनती रहती है। कभी गेहूँ के दाम, कभी चावल के दाम, कभी तेल के दाम, कभी आलू के दाम, कभी प्याज के दाम, कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप के अंदर जो खेती है वो भारत की सरकारों के लिए चुनौती बनी रहती है। और दूसरी तरफ जिस तरह से हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है, जिसके कारण हम अपनी बढ़ती हुई आबादी की ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहे हैं, तो हमें आयात पे निर्भर रहना पड़ रहा है। और जब हम आयात पे निर्भर रहते हैं तो एक नई तरह की चुनौतियाँ हमारे सामने खड़ी हो जाती हैं। एक तरफ कंज्यूमर, दूसरी तरफ किसान और तीसरी तरफ भारत सरकार की बढ़ती हुई चुनौती। आज हम इसी की चर्चा करेंगे क्योंकि ये महत्वपूर्ण मुद्दा आपकी और हमारी जिंदगी से संबंधित है। अगर हम अपने खाद्य सुरक्षा को अफोर्डेबल नहीं बना पाएँगे तो इस देश में और बहुत सी समस्याएँ खड़ी हो जाएँगी। और अगर महँगाई बढ़ती रही तो एक समस्या ये हो जाएगी कि जितने बाकी इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं उनके लिए भी समस्याएँ उत्पन्न होंगी। इसीलिए आरबीआई बार-बार ये बात हमें याद दिलाता रहता है कि देखिए फूड इन्फ्लेशन को कंट्रोल करिए। और फूड इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के कोई एक, जिसको कहते हैं ना, रामबाण औषधि नहीं है कि आपने एक डिसीजन लिया और सिचुएशन हो गई। हर कमोडिटी की अपनी चुनौतियाँ हैं, हर सीजन में अपनी चुनौतियाँ अलग आती हैं। कभी फसल ज्यादा है तो कभी फसल कम है, कहीं पे बाढ़ है तो कहीं पे सूखा है, और इन सब बातों को लेकर खाद्य सुरक्षा पे इसका प्रभाव पड़ता है। और दूसरी तरफ हम बात कर रहे हैं 144 करोड़ आबादी को खाना मिले और वो भी अफोर्डेबल, तभी तो आप कहेंगे कि भारत में महँगाई कंट्रोल हो गई। आज हम डिसीजन जो लिया है भारत सरकार ने उसकी चर्चा करेंगे। दो दिन पहले भारत सरकार ने निर्णय लिया कि कस्टम ड्यूटी जो तेलों की है उसको बढ़ा दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि पहले जो वर्चुअली जीरो कस्टम ड्यूटी पे जो तेलों का आयात होता था, क्योंकि कंज्यूमर ये बोलता था कि साहब तेल बहुत महँगे हो गए हैं, हमें तेल सस्ता चाहिए। भारत में करीब 60 से पैंसठ प्रतिशत जो खाने का तेल है वो आयात होता है। इसका मतलब ऑन एन एवरेज हर कंज्यूमर की टेबल पे आपके और हमारे घर में पर हेड करीब 10 से 11 लीटर जो तेल हम खाते हैं वो आयातित होता है। हमें लगता नहीं होगा क्योंकि लोकल ब्रांड में और लोकल रिफाइनर्स आपको देते हैं, लेकिन वो आयातित तेल है, इंपोर्टेड ऑयल है। तो अगर कोई ये बोले कि हम तेलों में आत्मनिर्भर हो जाएँगे तो ये संभव ही नहीं है, क्योंकि अगर हमें तेलों में आत्मनिर्भर होना है तो हमारी एवरेज प्रोडक्टिविटी कम से कम चार से साढ़े चार टन पर हेक्टेयर होनी चाहिए तिलहनों की।
हमारी प्रोडक्टिविटी ऑन एन एवरेज करीब एक से सवा टन के आसपास है। मतलब हमें अपनी प्रोडक्टिविटी को तीन से चार गुना बढ़ाना होगा अगर हम आत्मनिर्भरता की बात कर रहे हैं, जो संभव नहीं है क्योंकि इतना एवरेज प्रोडक्टिविटी दुनिया के किसी देश में नहीं है। एक ही क्रॉप है जिसकी प्रोडक्टिविटी हम कह सकते हैं कि जो चार टन से ज्यादा है, वो है पाम ऑयल। इसका मतलब ये है कि जो भी हम टेक्नोलॉजी आज किसानों को दे रहे हैं, जो भी हम बीज किसानों को दे रहे हैं, वो आपको आत्मनिर्भर बना ही नहीं सकता। इसका मतलब एक तरफ तो ये है कि आपको टेक्नोलॉजी के मामले में आमूलचूल परिवर्तन करना होगा और शीघ्र ही करना होगा। उसके लिए पंचवर्षीय योजना या दस साल की योजना कारगर नहीं होंगी, क्योंकि हर साल आबादी बढ़ रही है और तेलों का आयात का बजट बढ़ रहा है। अगर पिछले साल की मैं बात करूं, जब यूक्रेन वॉर शुरू हुआ था तो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेलों के दाम बहुत बढ़ गए थे। स्थिति ये थी कि भारत को एक लाख सत्तर हजार करोड़ के आसपास का तेल आयात करना पड़ा। इस साल क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेलों के दाम घटे हैं तो करीब डेढ़ लाख करोड़ के आसपास हमें तेलों का आयात करना पड़ा। उसका खामियाजा ये हुआ कि जो डोमेस्टिक मार्केट में तिलहनों के रेट बढ़े थे, क्योंकि तेलों के रेट बढ़ गए थे, तो जो तेल निकलते हैं तिलहनों से उनके रेट बढ़ना स्वाभाविक था। जब वो तिलहन के रेट बढ़े तो किसान खुश थे, लेकिन इस साल जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेलों के रेट गिरे हैं तो भारत में जो मंडियां हैं वहां पे भी रेट गिरे हैं। कारण बहुत सिंपल था कि जब पिछले साल जब तेलों के दाम बहुत बढ़े थे तो देश में महंगाई को काबू करने के लिए भारत सरकार ने तिलहन के जो तेलों का आयात होता था उस पे कस्टम ड्यूटी घटाई थी। इस साल जब किसानों को रेट नहीं मिल रहा है, एमएसपी के नीचे मंडियों में माल बिक रहा है, तो एक तरफ भारत सरकार ने कहा कि हम तिलहन खरीदेंगे और दूसरी तरफ रेट ज्यादा ना गिरे और जिस तरह से मंडियों में मैनिपुलेशन होता है, मान लीजिए कि भारत सरकार ने कहा कि हम तिलहन खरीदेंगे, तो सवाल अब इस बात का आता है कि अगर डोमेस्टिक मार्केट में अंतर्राष्ट्रीय बाजार से सस्ता तिलहन था तो लोकल कंपनियां खरीद लेती थी। अब अगर एमएसपी पे भारत सरकार खरीदती है तो इसका मतलब यह है कि प्राइवेट सेक्टर को अब तिलहन नहीं मिलेगा। जब तिलहन नहीं मिलेगा तो वो तेलों के लिए फिर अंतर्राष्ट्रीय बाजार की तरफ रुख करेंगे और जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार की तरफ रुख करेंगे और आयात करेंगे, उसको प्रिवेंट करने के लिए ताकि डोमेस्टिक इंडस्ट्री भी किसानों से खरीदे, तो भारत सरकार ने कस्टम ड्यूटी लगा दी। अब इसका खामियाजा क्या हुआ, आज हम इसकी चर्चा भी कर रहे हैं। जैसे ही आपने 20 परसेंट कस्टम ड्यूटी बढ़ाई तेलों पे, तो जो भारत के आसपास पड़ोसी देश हैं, जैसे नेपाल है, श्रीलंका है, और हमारा उनके साथ South Asian free trade agreement है सार्क के तहत। जैसे ही भारत सरकार ने कस्टम ड्यूटी बढ़ाई, जो हमारे सार्क के देश हैं वहां पे कस्टम ड्यूटी कम है। इसका मतलब ये है कि पहले तो तेल जाएगा उन सार्क कंट्रीज में, वहां से रिफाइन होके वो तेल आएगा भारत में, वो भी दोबारा आएगा custom duty, free custom duty या जीरो कस्टम ड्यूटी। कहने का मतलब यह है कि आपने डायरेक्ट इंपोर्ट अगर रोक दिया है तो अब सार्क कंट्रीज के माध्यम से आयात शुरू हो जाएगा। अब सवाल इस बात का है कि भारत सरकार क्या चाहती थी? भारत सरकार ये चाहती थी कि भारत में तिलहनों के दाम स्टेबलाइज हो या ऊपर जाएं, ताकि आने वाले सीजन में किसानों को कम से कम एमएसपी तो मिले। लेकिन ये आधा अधूरा कदम है। भारत सरकार ने कस्टम ड्यूटी तो बढ़ा दी, लेकिन मुझे लगता है कि सार्क कंट्रीज में जहां पे तेलों का उत्पादन होता ही नहीं, तो अब क्या होगा, वहां के व्यापारी अंतर्राष्ट्रीय बाजार से तेल खरीदेंगे, अपने यहाँ रिफाइनिंग करेंगे और भारत में एक्सपोर्ट करेंगे, वो भी जीरो ड्यूटी से। तो आपने जो डायरेक्ट आयात था उसको रोका, लेकिन सार्क के माध्यम से वो दरवाजे अभी भी खुले हैं। अब सरकार को जो करना चाहिए वो ये है कि जितना तेल वहां होता है, मान लीजिए नेपाल में टोटल ऑयल प्रोडक्शन होता है एक लाख टन, भारत सरकार को यह कहना चाहिए कि हम एक लाख टन तो आपसे अपर लिमिट जो है वो एक लाख टन है, हम उससे ज्यादा आपसे तेल आयात नहीं करेंगे, क्योंकि अब अंतर्राष्ट्रीय बाजार से आप खरीदोगे, अपने यहाँ रिफाइन करोगे और भारत में डंप करोगे, इससे आपके किसानों को कोई फायदा नहीं हो रहा है। सिर्फ बिचौलिए फायदा उठा रहे हैं, जो वहां के लोकल रिफाइनर है वो फायदा उठा रहे हैं भारत के बाजार का, और भारत का व्यापारी उनके माध्यम से खरीद रहा है, तो इट इज स्मगलिंग रूट का रास्ता आप बदल रहे हो। क्या भारत सरकार को सार्क ट्रीटी के अंदर अपने जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इसको रिव्यू नहीं करना चाहिए? मेरा ये कहना है, और ये मैं पिछले 20 साल से इस बात को बोल रहा हूं, 2005-6 से जब से सार्क की ट्रीटी नेगोशिएट हुई है तब से मैं लगातार इस बात को बोल रहा हूं कि आप जो ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर रहे हो, पहले भी ये हुआ था कि तेल जो था वो नेपाल के रास्ते भारत आता था, फिर भारत सरकार सतर्क हुई, लेकिन अभी भी उसको दोबारा करने की जरूरत है कि जितना आपका लोकल प्रोडक्शन है उससे ज्यादा तेल भारत में आयात नहीं होगा, क्योंकि आपने ये ट्रीटी करी थी ताकि आपके किसानों का फायदा हो, आपकी लोकल इंडस्ट्री का फायदा हो। लेकिन अब जो तेल पहले बॉम्बे के पोर्ट से, मुंद्रा के पोर्ट से, बाकी पोर्ट से हिंदुस्तान में आता था, अब वो सारा तेल रीडायरेक्ट होके हावड़ा से पहले जाएगा नेपाल, कलकत्ता बंदरगाह से वो जाएगा पहले नेपाल, वहाँ रिफाइन होगा और फिर नेपाल से वापस आएगा भारत में, और वो भी ड्यूटी फ्री। क्या इससे भारत की इंडस्ट्री को फायदा होगा? नहीं होगा। क्या इससे नेपाल के किसानों को फायदा होगा? नहीं होगा। तो भारत सरकार जो चाह रही थी, क्या वो मकसद पूरा होगा? नहीं होगा। इसीलिए आधी अधूरी पॉलिसी बनाने से अक्सर ऐसे नुकसान हो जाते हैं। तो मेरा निवेदन है भारत सरकार से कि आपने जो भी पॉलिसी बनाई, कस्टम ड्यूटी बढ़ाई, ये अच्छा कदम था, लेकिन जब तक आप सार्क ट्रीटी के अंदर भी quantitative restriction subject to local production in those countries, जिस देश में जिस उत्पादक का कितना सामान होता है उसका 50% आप अगर आयात कर लेते हैं ड्यूटी फ्री, हमें कोई एतराज नहीं, लेकिन अनलिमिटेड क्वांटिटी आयात होना सार्क कंट्री से ना वहाँ की अर्थ, वहाँ के किसानों के लिए उचित है, क्योंकि वो तो प्रोडक्शन कर ही नहीं रहे, ना भारत। उदाहरण के लिए अगर आज नेपाल से पाम ऑयल आता है रिफाइन होके, तो नेपाल में कौन सा पाम ऑयल प्रोडक्शन है? अगर है तो कितना है? जितना भी है, मान लीजिए कि वहाँ पे 10,000 टन प्रोडक्शन होता है, तो हम 10,000 टन का टोटल क्वांटिटी अगर ले भी लें जीरो पे, मुझे नहीं लगता भारत को कोई एतराज होगा। लेकिन 1 लाख टन अगर नेपाल के रास्ते आता है तो इसका मतलब ये है कि आपके स्मगलिंग के रूट बदल गए, आपकी पॉलिसी बेअसर होती जा रही है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि भारत सरकार को अपनी सार्क ट्रीटी को रिव्यू करना चाहिए और जो सेंसिटिव कमोडिटीज़ हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर में हो या नॉन एग्रीकल्चर में हो, आपको लोकल प्रोडक्शन से ज़्यादा भारत में आने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। नहीं तो जो हमारे कॉम्पिटिंग कंट्रीज़ हैं वो नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, इन लोगों को या अफगानिस्तान, इन लोगों को ट्रेडिंग बेस बना के अपना माल सार्क कंट्री के जो एग्रीमेंट है उसका मिसयूज करके भारत में डंप करते हैं। क्या भारत सरकार इस पे विचार करेगी? क्या भारत की इंडस्ट्री और किसानों को बचाने के लिए सार्क ट्रीटी को रिव्यू किया जाएगा? ये तो वक्त बताएगा। और अगर रिव्यू नहीं किया जाता तो भारत सरकार किसका हित साध रही है, ये भी समझना होगा। उम्मीद है दोस्तों कि आप इस गंभीर मुद्दे को मुद्दे को समझे होंगे। इस वीडियो को शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। फिलहाल वंदे मातरम।